हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको DRDO MTS बड़ी वैकेंसी बम्पर बहाली निकली है, तो इससे संबंधित जानकारी दूंगा। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूलें। तो क्या रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन defence research and development organisation DRDO में Multi tasking staff भर्ती 2019 के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। सभी योग्यता और मापदंड को पूरा करने वाले इच्छुक उम्मीदवार MTS के लिए आवेदन कर सकेंगे। DRDO MTS भर्ती 2020 का आधिकारिक नोटिफिकेशन पढ़ने का लिंक क्या है, तो इसको आप देख सकते हैं W W W D A V P dot N I C dot in या right read data A D S in दस सौ तीस, ये पी डी एफ पर भी विजिट कर सकते हैं। तो ऑनलाइन आवेदन के लिए एप्लीकेशन लिंक DRDO के आधिकारिक वेबसाइट है जो कि W W D R D O dot gov dot in पर जल्द एक्टिव हो जाएगा। ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू होगा? तो 23 दिसंबर 2019 से शुरू होगा और 23 जनवरी 2020 शाम 5 बजे तक स्वीकार के भर्ती परीक्षा शुल्क जमा करने की आखिरी तारीख भी 23 जनवरी 2020 तक है। DRDO में Multi tasking staff के पदों पर जनरल कैटेगरी के उम्मीदवारों के लिए आठ सौ उनचास रिक्तियां रिजर्व है। इसी तरह ईडब्ल्यूएस के एक सौ अठासी, ओबीसी के पाँच सौ तीन, एससी के एक सौ तिरसठ, एसटी के एक सौ चौदह रिक्त पद आरक्षित है। कुल 1817 खाली पदों पर आवेदन करने का मौका मिलेगा। उम्मीदवारों को आवेदन करने के लिए किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं क्लास पास होना जरूरी है या उम्मीदवार के पास आईटीआई का सर्टिफिकेट मिला सर्टिफिकेट होना चाहिए। आवेदन के लिए उम्मीदवारों की आयु सीमा की अगर बात करें तो न्यूनतम आयु 18 वर्ष और अधिकतम आयु 25 वर्ष तय की गई है। DRDO MTS के पदों में सामान्य ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी उम्मीदवारों के लिए आवेदन शुल्क क्या सौ रुपये है। S C S T physical handicap से कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा। इच्छुक आवेदक debit card, credit card, net banking, e चालान के माध्यम से परीक्षा शुल्क का भुगतान कर सकते हैं। परीक्षा केंद्र कहाँ कहाँ है? तो बिहार में जहाँ तक पटना है, उत्तर प्रदेश में आपको वाराणसी, प्रयाग, कानपुर, लखनऊ, आगरा, गोरखपुर, मध्य प्रदेश भोपाल, इंदौर, जबलपुर है, दिल्ली में दिल्ली एनसीआर, राजस्थान में जयपुर, जोधपुर, पैन इंडिया में अन्य विभिन्न परीक्षा केंद्र हैं। तो अब इसका विज्ञापन आप देख सकते हैं, ये वेबसाइट से मैंने डाउनलोड किया, तेईस जनवरी से शुरू है। और ये है आपको Multi tasking staff के टोटल जो एक सौ तिरसठ एस सी के, एस टी के एक सौ चौदह, ओ बी सी के पाँच सौ तीन, ये दिया हुआ कितना कितनी सीटें हैं। पे स्केल आपको रहेगा अठारह हज़ार से, मतलब लेवल वन रहेगा। और, और भी जो अलाउंस है, एज लिमिट कब से रहेगा, अठारह से पच्चीस वर्ष रहेगा। और ये पूरा कब होगा आपको एक एक, आपको एक एक अस्सी से इकतीस बारह उन्नीस सौ नवासी रहना चाहिए। और क्या क्या है, पोस्टिंग कहाँ है, तो आप पोस्टिंग है जो कि आपको वेरियस स्टेशन पर हो सकती है, एक जगह नहीं होगी। और जो मेन पॉइंट्स है मैंने मैं उसको बताने जा रहा हूँ।
एप्लीकेशन फ़ीस मैंने बताया है कि आपको सौ रुपये और हैंडीकैप्ट ये सब के लिए आपको नहीं है। परीक्षा सेंटर है जो कि आपको कहाँ कहाँ है ये आप देख सकते हैं, पूरी बयालीस जगह है जहाँ जहाँ आप एग्जामिनेशन इसमें टीयर टू भी होगा अगर पास करेंगे। परीक्षा का जो सिलेबस रहेगा वो क्या रहेगा, तो सी बी टी वन रहेगा और सी बी टी टू में फाइनल सिलेक्शन रहेगा। सी बी टी वन में क्या रहेगा आपको, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के पैंतीस प्रश्न, पैंतीस नंबर के, जनरल अवेयरनेस के तीस प्रश्न, तीस नंबर के और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड न्यूमेरिकल एबिलिटी के पैंतीस प्रश्न, पैंतीस मतलब रीजनिंग मैथ आपको ये रहेंगे सी बी टी में और स्क्रीनिंग में होगा। तो आपको कितने रहेंगे, तीस तीस साठ, सौ क्वेश्चन रहेंगे, सौ मार्क्स के नब्बे मिनट के रहेंगे सी बी टी वन। तो क्या है, the selection process will be consist tier one screening and tier two final selection as described. Tier one and tier two will be conducted on computer based होगा या ऑनलाइन होगा और आपको ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, ये नो निगेटिव मार्किंग होगा। मीडियम एग्जामिनेशन हिंदी और इंग्लिश दोनों रहेगा। तो क्या है, द मोड ऑफ सिलेक्शन क्या होगा, screening the provisional selection will tier one और टीयर वन में आप पास करिएगा तो उसके बाद जो कि फाइनल सिलेक्शन टीयर टू से होगा। तो टीयर टू का भी सिलेबस में क्या रहेगा, जनरल साइंस रहेगा, जनरल मैथ और जनरल इंग्लिश चालीस बीस चालीस और बीस नंबर, मतलब ये भी सौ प्रश्न रहेंगे आपको, नब्बे मिनट के रहेंगे। दो चरण में इसकी है जो कि परीक्षा होगी। उसके बाद आप देख सकते हैं इसको। और अंतिम तिथि जो है आपको तेईस जनवरी है। तो जिन इसमें जो सिलेबस आपने देखा उसमें सबसे ज़्यादा जो वैल्यूएशन है वो आपको मैथ्स की है, सी बी टी टू में है जो कि इंग्लिश और साइंस में जुड़ रहे हैं। तो लेकिन मैथ्स रीजनिंग जो है वो ज़्यादा वैल्यूएबल है इस परीक्षा में। तो ये DRDO से है जो कि बड़ी वैकेंसी लिखनी है, अगर आप मैट्रिक पास है तो इस फॉर्म को भर सकते हैं और इसका है जो कि फ़ायदा उठा सकते हैं और सेंटर भी ऐसा नहीं कि काफ़ी दूर मिलेगा। तो इसी खबर के साथ धन्यवाद।